हेलो दोस्तों, लर्न विद टेक्नोलॉजी चैनल में स्वागत है आप सभी का। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी की चार बड़ी अपडेट। जी हाँ दोस्तों, हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय ने चार बड़ी नोटिफिकेशन जारी की है। तो चलिए बढ़ते हैं आगे और देखते हैं वन बाय वन नोटिफिकेशन को। तो जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, जो फर्स्ट नोटिफिकेशन है वो आपकी वो है यहाँ पे बताई हुई है कि जो आपका नोटिफिकेशन नंबर था जो कि सोलह छः दो हज़ार इक्कीस को पब्लिश हुआ था, तो उसके कंसर्न में यहाँ पे बताया गया है कि जो आपके एग्जामिनेशन फॉर्म सबमिट करने की लास्ट डेट थी उसको यहाँ पे एक्सटेंड कर दिया है विदाउट लेट फीस, और ये रहने वाली है जो आपके B C A, B B A, B T A under RUSA system थे, जो रूसा सिस्टम थे second, fourth and six semester, और जिनका एकेडमिक ईयर जो था वो दो हज़ार तेरह चौदह था, चौदह पंद्रह था और पंद्रह सोलह था। तो उन्हें जो अपनी डिग्री कंप्लीट करने के लिए यहाँ पे एग्जामिनेशन जो फॉर्म भरने की डेट थी वो आठ जुलाई तक बढ़ा दी गई है। उसके बाद जो है आठ जुलाई के बाद जो है लेट फीस चार्ज की जाएगी। बाकी जो भी नोटिफिकेशन थी आई हुई वो वो सेम रहेगी, उसमें कोई भी चेंज नहीं होगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की ओर। तो जो नेक्स्ट अपडेट है वो भी आपकी यहाँ पे बता दें कि सोलह छः दो हज़ार इक्कीस को पब्लिश हुई थी, और इसी के रेफरेंस में यहाँ पे बताया हुआ है कि जो एग्ज़ाम भरने की लास्ट डेट थी वो भी एक्सटेंड करके 8 जुलाई 2021 तक कर दी है, और ये रहने वाली है आपकी यूजी क्लासेस के लिए जो कि आपके अंडर रूसा सिस्टम थे। तो इसमें आपके अंडर ग्रेजुएटेड जो भी सेकंड, फोर्थ और सिक्स सेमेस्टर के स्टूडेंट थे जिनका एकेडमिक सेशन जो था वो 2013-14, 14-15 और 15-16 था, तो उन्हें अपनी डिग्री कंप्लीट करने के लिए जो एग्ज़ाम एग्जामिनेशन फॉर्म भरने की डेट थी वो एक्सटेंड करके यहाँ पे आठ जुलाई आठ जुलाई तक कर दी है। उसके बाद जो है लेट फीस चार्ज की जाएगी। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की ओर। जो आपकी नेक्स्ट अपडेट रहने वाली है ये आपकी बीटेक को लेकर है। जी हाँ दोस्तों, बीटेक के जो आपके फिफ्थ और सेवन्थ सेमेस्टर के एनुअल एग्ज़ाम होने जा रहे हैं अभी जुलाई में, तो उसके रेफरेंस में है यहाँ पे जो है कॉलेज को जो है यहाँ पे ये रिवाइज्ड शेड्यूल जो है भेज दिया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं regarding revised date sheet for BTech fifth and seventh semester regular और supplementary examination to be held in July 2021। तो जो जुलाई 2021 में बीटेक पाँचवें और सातवें सेमेस्टर के जो पेपर होने वाले हैं उसकी डेट शीट जो है यहाँ पे भेज दी गई है। यहाँ पे बताया गया है कि जो भी ये एग्ज़ामिनेशन डेट शीट इशू हुई है, ये जो है सीओई ऑफ़िस से इशू हुई है, कंट्रोलर ऑफ़ एग्जामिनेशंस HPU. तो ये पंद्रह छः दो हज़ार इक्कीस को यहाँ पे बताया हुआ है। तो यहाँ पे बताया है कि उसके बाद जो था आपका डेट शीट जो है रिवाइज्ड हुई है 28 जून को। पिछले कल यहाँ पे डेट शीट जो रिवाइज्ड हुई थी, तो इसकी कॉपी जो है यहाँ पे इन्होंने फर्दर भेज दी आगे। आ, कोई भी अगर, अगर आपने नेसेसरी एक्शन लेना है तो उसके लिए आगे जो है ये भेज दी गई है पूरी डिटेल कॉलेज को, जिस जहाँ जहाँ आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं। यहाँ से आप कॉलेज देख सकते हैं। यहाँ पे प्रिंसिपल को भेजी गई है, जो आपके मतलब गवर्नमेंट कॉलेज मंडी है, गवर्नमेंट कॉलेज हमीरपुर है, तो इन सभी कॉलेज को भेज दी गई है। और यहाँ पे बताया है कि अगर कोई स्टूडेंट जो है पेपर में अपीयर होने आता है तो उसे अलो किया जाए, उस पेपर में बैठने दिया जाए। अगर उसके पास एडमिट कार्ड भी नहीं है तो भी उसका जो है एक क्या बोलते हैं यहाँ पे फ़ोटो आइडेंटिटी प्रूफ होना चाहिए, like Aadhaar card, voter card, driving licence या आपका H P university student identity card या आपका H P U U I T library card होना चाहिए। इनमें से कोई भी हो तो उसे एग्ज़ाम में बैठने दिया जाए। तो ये डेट शीट थी, ये मैंने लास्ट वीडियो में भी डिस्कस कर ली है, तो आ, आप यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की ओर, और, और ये रहने वाली है आपकी यहाँ पे PRE-COACHING से संबंधित है। जी हाँ दोस्तों, HPU में जो PRE-COACHING होती है तो यहाँ पे जो है सिलेक्टेड कैंडिडेट्स की लिस्ट लगा दी गई है, और ये जो आपकी रहने वाली है ये मेडिकल और नॉन मेडिकल के लिए रहेगी, जिसका जो है शेड्यूल यहाँ पे बताया गया है स्टार्ट होने का, वो होगा एक जुलाई से इकतीस अगस्त तक ये शेड्यूल रहने वाला है, ठीक है। यहाँ पे जितने भी सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं उनको यहाँ पे अपना व्हाट्सअप नंबर भेजने को बताया गया है। इनके जो प्री एग्जामिनेशन कोचिंग सेंटर है HPU का, तो उनके ऑफिस का जो टेलीफोनिकली नंबर है वहाँ पे आपको ये जो है अपना व्हाट्सअप नंबर भेजना पड़ेगा। अगर आपके यहाँ पे रिमार्क्स में कोई भी डिस्क्रिपेंसी मेंशन की हुई है तो आपको जो है वो भी भेजना पड़ेगा यहाँ पे एक जुलाई से पहले पहले, ठीक है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं फर्स्ट पे जो है एससी कैटेगरी का है विद इनकम क्राइटेरिया, और यहाँ पे आप देख सकते हैं रिमार्क्स में जो है यहाँ पे इन जो कैंडिडेट्स हैं इनको अपने अपने डॉक्यूमेंट्स भेजने पड़ेंगे। तो यहाँ पे टोटल ग्यारह कैंडिडेट्स हैं एसटी के, एससी के। उसके बाद एसटी के जितने एसटी के जो हैं यहाँ पे टोटल चार कैंडिडेट्स रहने वाले हैं, ठीक है। इनको अपने डॉक्यूमेंट्स भेजने पड़ेंगे एक जुलाई तक। और उसके बाद हम बात करें तो ओबीसी की, तो ओबीसी में भी यहाँ पे चार कैंडिडेट की लिस्ट लगा दी गई है, ठीक है। यहाँ पे आप, आपको ये डॉक्यूमेंट जो है भेजने पड़ेंगे। उसके बाद हम जनरल कैटेगरी की बात करें तो जनरल कैटेगरी में यहाँ पे टोटल ग्यारह कैंडिडेट्स की लिस्ट लगाई गई है, ठीक है। यहाँ पे ग्यारह कैंडिडेट्स रहने वाले हैं और यहाँ पे एक कैंडिडेट को जो है यहाँ पे टेंथ का सर्टिफिकेट भी देना पड़ेगा। और ये अभय, मिस्टर अभय कुमार नाम का कोई कैंडिडेट है तो उसे अपना डॉक्यूमेंट जो है एक जुलाई तक भेजना पड़ेगा। तो ये थी HPU की चार बड़ी अपडेट जो कि आज इस वीडियो में हमने डिस्कस कर ली है। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।